भारत में कुरोना वायरिस के 2,4,842 नए मामले आने के बाद कुल पॉजिटिव मामलों की संख्या 2,65,3,132 हो गई है 3,741 नए मौते होने के बाद कुल मौतों की संख्या 2,99,266 हो गई है 3,55,102 नए डिस्चार्ज होने के बाद कुल डिस्चार्ज की संख्या 2,34,25,466 हुई है देश में अब सक्रिय मामलों की कुल संख्या 28,5,399 है देश में कुल वाक्सिनेशन का आंकड़ा 19,50,4,184 हो गया है